Very good morning dear students. Students, आज की क्लास में हम एक नए चैप्टर के बारे में चर्चा करेंगे और वो हमारा चैप्टर है इम्यूनिटी या प्रतिरक्षा। ध्यान दें, प्रतिरक्षा या प्रतिरक्षा तंत्र होता क्या है, किसे कहते हैं प्रतिरक्षा। सबसे पहले हमें समझना है कि इम्यूनिटी होती क्या है, प्रतिरक्षा किसे कहा जाता है। तो ये हमें ध्यान रखना है, प्रतिरक्षा का मतलब क्या है, इम्यूनिटी किसे कहते हैं। इम्यूनिटी या प्रतिरक्षा, इम्यूनिटी या प्रतिरक्षा का मतलब क्या हुआ कि परपोषी की रोगजनक जीवों से लड़ने की क्षमता। परपोषी और परपोषी में हम मनुष्य के सेंस में बात करेंगे मुख्य रूप से, तो मनुष्य भी ले सकते हो आप, मनुष्य की रोगजनक जीवों से लड़ने की क्षमता या परपोषी की रोगजनक जीवों से लड़ने की क्षमता, रोगजनक जीवों से लड़ने की क्षमता, लड़ने की क्षमता जो किससे प्राप्त होती है, जो प्रतिरक्षा तंत्र से प्राप्त होती है। जो किससे प्राप्त होती है, ध्यान दीजिए, प्रतिरक्षा तंत्र से प्राप्त होती है। तो इस प्रकार की जो कि प्रतिरक्षा तंत्र से लड़ने की क्षमता प्राप्त होती है, उस क्षमता को हम क्या कहते हैं, प्रतिरक्षा या इम्यूनिटी कहा जाता है। तो ये बेसिक अर्थ हमें ध्यान रखना है, इम्यूनिटी या प्रतिरक्षा किसे कहते हैं, परपोषी की रोगजनक जीवों से लड़ने की क्षमता को हम क्या कहेंगे, प्रतिरक्षा कहते हैं। देखो, प्रतिरक्षा या इम्यूनिटी शब्द है, वह इम्यूनिटी शब्द लेटिन भाषा का शब्द है। किस भाषा का शब्द है इम्यूनिटी? ये लेटिन भाषा का शब्द है, ये हमें ध्यान रखना है। और लेटिन भाषा का एक शब्द है इम्यूनिस, उससे ये बना है, ये हमें ध्यान रखना है। तो लेटिन भाषा का एक शब्द है जिसका नाम क्या है, इम्यूनिस, इस शब्द से इसका निर्माण हुआ है। और लेटिन भाषा के जो इम्यूनिस शब्द है उसका अर्थ क्या होता है, ध्यान दीजिए, तो आपको ध्यान रखना है इसका अर्थ क्या होता है, free from burden, free of burden, यानी रोगजनक जीवों से, फ्री फ्रॉम बर्डन का मतलब क्या हुआ, विभिन्न रोग कारकों से, विभिन्न रोग कारकों से सुरक्षा करने की क्षमता, विभिन्न रोग कारकों से सुरक्षा करने की क्षमता होती है, उसे ही हम क्या कहते हैं, तो आपको ध्यान रखना है, विभिन्न रोग कारकों से सुरक्षा करने की क्षमता होती है, उस क्षमता को ही हम क्या कहते हैं, इम्यूनिटी कहा जाता है या इम्यूनोलॉजी कहा जाता है। अब ध्यान दीजिए, प्रतिरक्षा का अध्ययन किया जाता है जिस शाखा में, उसे हम क्या कहते हैं, देखो जिसमें प्रतिरक्षा का अध्ययन किया जाएगा उसे हम क्या कहेंगे, तो वह शाखा जिसमें प्रतिरक्षा तंत्र का अध्ययन किया जाता है उसे हम प्रतिरक्षा विज्ञान कहते हैं। उसे हम क्या कहेंगे, प्रतिरक्षा विज्ञान कहते हैं, या प्रतिरक्षा विज्ञान को ही हम किस नाम से जानते हैं? इम्यूनोलॉजी कहा जाता है। तो प्रतिरक्षा या विज्ञान किसे कहते हैं? तो वह शाखा जिसमें प्रतिरक्षा तंत्र का अध्ययन किया जाता है। जिसमें किसका अध्ययन किया जाएगा? प्रतिरक्षा तंत्र का एवं उनकी विभिन्न घटकों का एवं उनकी कार्य प्रणाली का अध्ययन किया जाता है। तो वह शाखा जिसमें प्रतिरक्षा तंत्र, उनके विभिन्न घटकों एवं उनकी कार्य प्रणाली का अध्ययन किया जाता है, उसे हम क्या कहेंगे? प्रतिरक्षा कहा जाता है। ये हमें ध्यान रखना है, प्रतिरक्षा विज्ञान कहा जाता है। तो ये प्रतिरक्षा विज्ञान के बारे में हमें ध्यान रखना है किसे कहते हैं। नेक्स्ट अगला हमें ध्यान रखना है प्रतिरक्षा विज्ञान के बाद में कि ये प्रतिरक्षा होती कितने प्रकार की, किस प्रकार से होती है, किस प्रकार से हमें प्रतिरक्षा प्राप्त होती है। तो जैसे ही कोई रोगजनक के संपर्क में हम आते हैं तो रोगजनक के संपर्क में आने पर हमारा जो प्रतिरक्षा तंत्र है वह प्रतिरक्षा तंत्र अपनी खुद की कुछ कोशिकाओं को विघटित करके या फिर अपनी कोशिकाओं को विघटित किए बिना यह उन रोगजनक जीवों को निष्क्रिय करता है, निष्प्रभावी करता है, उनको उपापचयित कर देता है। तो इस प्रकार की प्रतिक्रिया को हम क्या कहेंगे? प्रतिरक्षा कहा जाता है। तो हम जनरली हमेशा हजारों रोगाणुओं के संपर्क में आते हैं, फिर भी हमेशा रोगग्रस्त नहीं होते हैं। उसका कारण क्या होता है? हमारा प्रतिरक्षा तंत्र। हमारे शरीर के अंदर प्रतिरक्षा तंत्र मौजूद है और इसी प्रतिरक्षा तंत्र के कारण से हम उन रोगजनक जीवों से लड़ने की क्षमता प्राप्त करते हैं, उनसे हम मुकाबला आसानी से कर सकते हैं, हमेशा उनसे रोगग्रस्त नहीं होते हैं। कई बार प्रतिरक्षा तंत्र हमारा है उससे ज़्यादा आपको ध्यान का पहचान में नहीं आता है रोगाणु, तो उस समय रोग हो जाता है। बाकी जनरली प्रतिरक्षा तंत्र रोग होने से बचाता है। अब ध्यान दीजिए कि प्रतिरक्षा तंत्र है वो कितने प्रकार का होता है, किस प्रकार से होता है। तो ये प्रतिरक्षा तंत्र होता है या प्रतिरक्षा होती है मनुष्य में, वो दो प्रकार की होती है। मनुष्य में प्रतिरक्षा कितने प्रकार की देखी जाती है? दो प्रकार की प्रतिरक्षा देखी जाती है। नंबर वन हमें ध्यान रखनी है सहज प्रतिरक्षा। कौन सी ध्यान रखनी है? सहज प्रतिरक्षा, या जिसे हम इनेट इम्यूनिटी कहा जाता है। सहज प्रतिरक्षा या जिसे हम किस नाम से जानते हैं? इनेट इम्यूनिटी के नाम से जाना जाता है। तो पहले प्रकार की प्रतिरक्षा जिसे हम क्या कहेंगे? सहज प्रतिरक्षा। और दूसरे प्रकार की प्रतिरक्षा होती है जिन्हें हम उपार्जित या अर्जित प्रतिरक्षा कहा जाता है, एक्वायर्ड या उपार्जित या अर्जित प्रतिरक्षा कहा जाता है। तो ये इस प्रकार से दो प्रकार की प्रतिरक्षा होती है। पहली हमें कौन सी ध्यान रखनी है? सहज प्रतिरक्षा। यह प्रतिरक्षा जन्म से ही प्राप्त होती है, जन्म से ही प्राप्त होती है और कोई स्पेसिफिक नहीं होती है, तो जन्म से प्राप्त होती है, इस प्रकार की प्रतिरक्षा होती है। इसे हम क्या कहते हैं? जन्मजात प्रतिरक्षा भी कहा जाता है, या इसे हम नेचुरल प्रतिरक्षा भी कहा जा सकता है, प्राकृतिक प्रतिरक्षा भी कहा जा सकता है, क्योंकि ये प्रतिरक्षा है वो हमें जन्मजात रूप से प्राप्त हो रही है, तो इस कारण से इस प्रतिरक्षा को हम जन्मजात प्रतिरक्षा या इसे प्राकृतिक प्रतिरक्षा भी कहा जाता है, क्योंकि यह प्रतिरक्षा है वह नेचुरली रूप से उपस्थित होती है किसी जीव विशेष में। आप ध्यान दीजिए तो ये प्रतिरक्षा होगी वह प्रत्येक जीव में इसी प्रकार की होगी, यानी यह आपको ध्यान रखना है कि प्रतिरक्षा होती है वह सभी में समान रूप से उपस्थित होती है, तो जन्म से ही प्राप्त होती है। जबकि ये प्रतिरक्षा है वह वातावरणीय क्रियाओं के फलस्वरूप, वातावरणीय क्रियाओं के फलस्वरूप जीवन काल में अर्जित की जाती है। तो वातावरणीय क्रियाओं के फलस्वरूप जीवन काल में अर्जित की जाती है, उस प्रतिरक्षा को हम क्या कहेंगे? अर्जित प्रतिरक्षा। यह प्रतिरक्षा होती है वह विभिन्न प्रकार की एंटीबॉडी के निर्माण के फलस्वरूप होती है, ये स्पेसिफिक होती है, ये हमें ध्यान रखना है। तो उपार्जित प्रतिरक्षा की चर्चा हम नेक्स्ट अगली क्लास में करेंगे। इस क्लास में हम केवल और केवल कौन सी प्रतिरक्षा के बारे में चर्चा करेंगे? सहज प्रतिरक्षा या इनेट इम्यूनिटी के बारे में। ध्यान दीजिए, अब हमें ध्यान रखना है कि ये जो सहज प्रतिरक्षा है या इनेट प्रतिरक्षा है, यह रोगाणुओं को शरीर में प्रवेश करने से रोकने से संबंधित होती है, रोगाणुओं के प्रवेश को रोकने से संबंधित होती है, यानी यह शरीर में प्रवेश करने से रोकने से संबंधित होती है, ये हमें ध्यान रखना है, रोकने से संबंधित होती है। तो इस प्रकार की प्रतिरक्षा को हम क्या कहेंगे? तो आप ध्यान दीजिए, इस प्रकार की प्रतिरक्षा को सहज प्रतिरक्षा कहते हैं या इनेट इम्यूनिटी कहा जाता है। फिर ध्यान दीजिए, यह प्रतिरक्षा होती है यह पीढ़ी दर पीढ़ी गमन करती है, यानी ऐसा नहीं है कि ये प्रतिरक्षा है वो हमारे अंदर थी, हमारे माता-पिता के अंदर नहीं थी, ऐसा नहीं है। तो ये हमारे माता-पिता से हमें प्राप्त हुई, हमसे हमारी संतानों में प्राप्त होगी, तो इस प्रकार से पीढ़ी दर पीढ़ी क्या करती है, गमन करती है। अर्थात इसे हम क्या कहते हैं, आनुवंशिक प्रतिरक्षा भी कहा जा सकता है। इसे एक और नाम दे सकते हैं, वो क्या नाम दे सकते हैं, आनुवंशिक प्रतिरक्षा, क्योंकि ये पीढ़ी दर पीढ़ी गमन करती है। तो ये आपको ध्यान रखना है। जो पहले प्रकार की प्रतिरक्षा होती है, सामान्य प्रकार की प्रतिरक्षा होती है, सभी जो उपस्थित होती है, उस प्रतिरक्षा को हम क्या कहेंगे, सहज प्रतिरक्षा कहा जाता है। तो सहज प्रतिरक्षा का मतलब क्या हुआ, इस प्रकार की प्रतिरक्षा जो जन्म से ही प्राप्त होती है, इसमें कोई विशेष प्रकार की आपको ध्यान रखना है कोशिकाओं का निर्माण नहीं होगा, तो उसे हम क्या कहेंगे, सहज प्रतिरक्षा कहते हैं। इसे हम प्राकृतिक प्रतिरक्षा भी कहेंगे, जन्मजात प्रतिरक्षा भी कहते हैं और आनुवंशिक प्रतिरक्षा भी कहा जाता है। अब ध्यान दीजिए, सहज प्रतिरक्षा होती है वो चार प्रकार की होती है या चार प्रकार से हमें प्राप्त होती है, ये हमें ध्यान रखना है। तो सहज प्रतिरक्षा मुख्य रूप से चार प्रकार से हमें प्राप्त होती है। कौन-कौन से चार प्रकार है वो हम समझ लेते हैं। सबसे पहला आप ध्यान दीजिए तो आपको ध्यान रखना है जो शारीरिक अवरोध होते हैं, ये हमें ध्यान रखना है। तो पहला कौन सा ध्यान रखना है, शारीरिक अवरोध, शारीरिक अवरोध। और दूसरा हमें कौन सा ध्यान रखना है शारीरिक अवरोध के बाद में, सेकंड आप ध्यान दीजिए शारीरिक अवरोध के बाद में पूरक तंत्र। सेकंड कौन सा ध्यान रखना है आपको, पूरक तंत्र ध्यान रखना है। थर्ड कौन सा ध्यान रखना है, तो ध्यान दीजिए सेकंड हम देख लेते हैं पूरक तंत्र, और थर्ड कौन सा ध्यान रखना है आपको, तो थर्ड आप ध्यान दीजिए भक्षकाणविक अवरोध। कौन सा हमें ध्यान रखना है? भक्षकाणविक अवरोध। तो भक्षकाणविक अवरोध, और आप ध्यान दीजिए लास्ट और फोर्थ हमें ध्यान रखना है, वह ध्यान रखना है प्रधा अवरोध या प्रधा प्रतिक्रिया। तो इस प्रकार से प्रधा अवरोध या प्रधा प्रतिक्रिया, ये चार प्रकार के अवरोध के फलस्वरूप हमें इनेट इम्यूनिटी या जो सहज प्रतिरक्षा प्राप्त होती है। सबसे पहले हमें ध्यान रखना है शारीरिक अवरोध, यानी शरीर में प्रवेश करने से रोकने से संबंधित जो तंत्र होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? शारीरिक अवरोध। यानी ये रोकने से संबंधित होते हैं, यानी रोगजनक जीवों को शरीर में प्रवेश करने से रोकने से संबंधित जो अंग होते हैं वे मिलकर के और शारीरिक अवरोध का निर्माण करते हैं। तो ये शरीर में रोगजनक जीवाणु होते हैं, रोगाणुओं को रोकने से संबंधित होते हैं, उसे हम क्या कहेंगे? शारीरिक अवरोध कहते हैं। ये वैसे आप ध्यान दीजिए प्रथम पंक्ति की प्रतिरक्षा है, ये हमें ध्यान रखना है। यह सबसे पहले प्रतिरक्षा होती है जो कि जन्म से ही प्राप्त होती है, शारीरिक अवरोध। अब शारीरिक अवरोध में कौन-कौन से अंग शामिल होते हैं, तो इसमें तीन अंग हमें ध्यान रखने हैं। एक तो ध्यान रखना है त्वचा, इसमें मुख्य रूप से शामिल होती है। त्वचा के अतिरिक्त दूसरा अंग आप ध्यान रख सकते हैं त्वचा के बाद में, वह आपको ध्यान रखना है म्यूकस झिल्ली। त्वचा के बाद में हमें कौन सा ध्यान रखना है? म्यूकस झिल्ली। और म्यूकस झिल्ली के बाद में आप ध्यान दीजिए तीसरी संरचना वह हमारे अंदर उपस्थित होती है जिसे हम कहते हैं शारीरिक स्राव। तो इस प्रकार से शारीरिक स्राव होंगे, ये तीन मुख्य जो होंगे वे शारीरिक अवरोध से संबंधित होते हैं। सबसे पहली बात करते हैं हम त्वचा की। तो मनुष्य की त्वचा के अंदर दो परतें होती हैं। मनुष्य की त्वचा में कितनी परत होती है? दो परत होती हैं। एक होती है बाह्य पतली परत, जिसे हम क्या कहते हैं? बाह्य पतली परत होती है जिसे हम एपिडर्मिस कहा जाता है। सबसे बाहर की ओर पतली परत होगी जिसे हम क्या कहेंगे? एपिडर्मिस कहा जाता है। और नीचे की ओर संयोजी ऊतकों से निर्मित मोटी परत होती है जिसे हम डर्मिस कहते हैं। तो मनुष्य के अंदर त्वचा होती है, उसमें दो मुख्य परतें होती हैं। सबसे ऊपर की और बाहर की ओर परत होती है जिसे एपिडर्मिस कहेंगे, और उसके नीचे की ओर परत होती है उसे हम डर्मिस कहते हैं, जो कि संयोजी ऊतकों से निर्मित होती है। अब ध्यान दीजिए, सबसे पहले एपिडर्मिस के बारे में देखते हैं। तो एपिडर्मिस होती है वह एक पतली परत के रूप में सबसे बाहर की ओर उपस्थित होती है। और एपिडर्मिस होती है उसमें आप विशेषता ध्यान दीजिए कि एपिडर्मिस होती है उसके अंदर जो होता है वो बाहर की परत होती है मृत कोशिकाओं से बनी होती है। बाहर की परत होती है वो किससे बनी होती है? मृत कोशिकाओं से बनी होती है। देखो आप कई बार देखते हैं कि जब कोई छोटा सा ऊपर कोई खरोंच लग जाती है तो ऊपर की पतली परत हट जाती है, फिर भी हमें ब्लड वगैरह नहीं आता है, तो उसका कारण क्या है? क्योंकि ऊपर की कोशिकाएं कैसी मृत है, दर्द नहीं होता है, तो उसका कारण रहता है क्योंकि ऊपर की कोशिकाएं मृत। एक बात तो ये हमें ध्यान रखनी है। और ऊपर की कोशिकाएं मृत होने के कारण से जो है वह आपको ध्यान रखना रोगजनक जीवों को प्रवेश करने से रोकती हैं। एक बात। दूसरी ध्यान रखना है, ऊपर की परत होती है वह एक विशेष प्रकार के प्रोटीन से निर्मित होती है जिसे हम केराटिन प्रोटीन कहते हैं। कौन से प्रोटीन से निर्मित होती है? केराटिन प्रोटीन से। यानी इसमें केराटिन नामक प्रोटीन उपस्थित होता है और केराटिन नामक प्रोटीन उपस्थित होने के कारण से यह रोगजनक जीवों को प्रवेश करने से रोकती है। तो बात, दो बातें हमें ध्यान रखनी है, एक तो मृत कोशिकाओं से बनी होती है, दूसरी बात हमें क्या ध्यान रखनी है, केराटिन प्रोटीन से निर्मित होती है जिसके कारण से रोगजनक जीवों को प्रवेश करने से रोकती है। क्लियर हो गया पहली बात। दूसरी बात ध्यान दीजिए तो आपको ध्यान रखना है अंदर की परत होती है वह परत होगी, उस परत को हम क्या कहेंगे, डर्मिस कहा जाता है। अब डर्मिस परत होती है किससे निर्मित होती है? संयोजी ऊतकों से निर्मित होती है। किससे निर्मित होगी? संयोजी ऊतकों से निर्मित होती है। और संयोजी ऊतक होते हैं, इसमें कौन कौन से संयोजी ऊतक होंगे? तो इसमें एक तो रुधिर वाहिनियां उपस्थित होती हैं, रुधिर वाहिनियां उपस्थित होती हैं। रुधिर वाहिनियों के अतिरिक्त क्या उपस्थित होगा? तो रुधिर वाहिनियां उपस्थित होती हैं। रुधिर वाहिनियों के अतिरिक्त दूसरा ध्यान दीजिए तो इसमें उपस्थित होती हैं वो आपको ध्यान रखना बाल के रोम होते हैं वे उपस्थित होते हैं। बाल के रोम होंगे वे इस भाग में उपस्थित होते हैं, रोम की जड़ें होती हैं वो इस भाग में उपस्थित होती हैं। तीसरी बात ध्यान दीजिए, इस जो डर्मिस भाग होता है इसके अंदर वसामय ग्रंथियां उपस्थित होती हैं। कौन सी ग्रंथियां उपस्थित होती हैं? वसामय ग्रंथियां। ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी ध्यान रखना अच्छे से। वसा में ग्रंथियां उपस्थित होती हैं और इसके अतिरिक्त आपको ध्यान रखना है पसीने की ग्रंथियां भी उपस्थित होती हैं। तो पसीने की ग्रंथियां भी उपस्थित होती हैं, पसीना ग्रंथियां उपस्थित होती हैं जो कि शरीर के जो हानिकारक रोगाणु उनको बाहर निकालने का कार्य करेगी। साथ में पसीना ग्रंथियां होती हैं उनके द्वारा एक पदार्थ का स्रावण किया जाता है जिसे हम लाइसोजाइम कहते हैं। क्या कहेंगे? लाइसोजाइम। ये जीवाणुओं की झिल्ली को नष्ट करके उनको नष्ट करने में सहायक होता है, एक बात। दूसरा, वसा में ग्रंथियां होती है और इन वसा में ग्रंथियां होती है उनके द्वारा एक तेलीय पदार्थ का स्रावण किया जाता है। ध्यान दीजिए किसका स्रावण किया जाता है? तेलीय पदार्थ या सबस्टेंस का स्रावण किया जाता है। और ये तेलीय पदार्थ होता है उसे नाम क्या दिया गया है? सीबम। ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। तेलीय पदार्थ स्रावण किया जाता है जिसे हम क्या कहते हैं? सीबम कहते हैं। ये सीबम होता है, इसके अंदर आप ध्यान दीजिए लैक्टिक अम्ल उपस्थित होता है एवं कुछ अन्य अम्ल उपस्थित होते हैं। तो लैक्टिक अम्ल उपस्थित होता है तथा कुछ अन्य अम्ल उपस्थित होते हैं और यह सीबम होगा उसके अंदर लैक्टिक अम्ल एवं आपको ध्यान रखना है कुछ अन्य वसीय अम्ल उपस्थित होते हैं। और ये लैक्टिक अम्ल और अन्य वसीय अम्ल उपस्थित होते हैं जो कि जिनकी पीएच क्या होती है तो आपको ध्यान रखना थ्री टू फाइव के मध्य होती है और इस पीएच पर जीवाणु वृद्धि नहीं कर पाते हैं, इस पर जीवाणु ग्रोथ नहीं कर पाते हैं, यानी इस पीएच पर जीवाणु होंगे वे अपनी वृद्धि नहीं कर पाएंगे और जीवाणु वृद्धि नहीं करने से यह हमें क्या प्रदान करता है? सुरक्षा प्रदान करने में सहायक होता है। तो ये हमें ध्यान रखना है किसके बारे में? डर्मिस के बारे में। डर्मिस होती है वो संयोजी ऊतकों से निर्मित होती है जिसमें रुधिर वाहिनियां उपस्थित होती हैं, बाल के रोम उपस्थित होते हैं, वसा में ग्रंथियां उपस्थित होती हैं और पसीने की ग्रंथियां उपस्थित होती हैं।
और इनमें से वसा में ग्रंथियां उन्हें तेलीय पदार्थ के स्राव किया जाता है जिसे हम सीबम कहते हैं। और सीबम होता है उसमें लैक्टिक अम्ल एवं अन्य वसीय अम्ल उपस्थित होते हैं जिनकी पीएच होती है वह तीन से पाँच के मध्य होती है और इस पीएच पर जीवाणु वृद्धि नहीं कर पाते हैं। तो ये हमें ध्यान रखना है। अगला ध्यान दीजिए म्यूकस झिल्ली। देखो ध्यान दें तो आपको ध्यान रखना है कि जैसे कि हमारे अंदर श्वसन तंत्र है या पाचन तंत्र है, श्वसन तंत्र, पाचन तंत्र यानी आहार नाल वगैरह, श्वसन तंत्र, पाचन तंत्र एवं आपको ध्यान रखना है मूत्र जनन मार्ग, मूत्र जनन मार्ग, श्वसन तंत्र, पाचन तंत्र एवं जो मूत्र जनन मार्ग होता है इनकी जो सतह होगी वह किससे स्रावित होती है? म्यूकस झिल्ली से आश्रित होती है। ये किससे आश्रित होती है? म्यूकस झिल्ली से क्या होती है? ढकी हुई रहती है, आस्तरित रहती है। तो आप ध्यान दीजिए ये म्यूकस झिल्ली से क्या रहती है? आश्रित रहती है, यानी ढकी हुई रहती है। ये हमें ध्यान रखना है। यानी इसके ऊपर पाई जाती है वह सतह कैसी होती है? म्यूकस युक्त होती है, म्यूकस ग्रंथियां उसमें उपस्थित होती हैं। तो आप ध्यान दीजिए मनुष्य के अंदर श्वसन तंत्र, पाचन तंत्र एवं मूत्र जनन मार्ग होता है, उनकी झिल्ली होती है, उनकी कोशिकाएं होती हैं, उनके बाहर की झिल्ली होती है वह म्यूकस झिल्ली से आश्रित रहती है, ये हमें ध्यान रखना है। और इस म्यूकस झिल्ली होती है उसमें दो मुख्य संरचनाएं हमें ध्यान रखनी उपस्थित होती है। एक तो होती है म्यूकस ग्रंथियां, इसके अंदर क्या उपस्थित होगी? म्यूकस ग्रंथियां उपस्थित होती है। एक हमें ध्यान रखना है इसमें क्या उपस्थित होती है? म्यूकस ग्रंथियां उपस्थित होती हैं। और दूसरा इसमें क्या उपस्थित होते हैं? सीलिया उपस्थित होते हैं। तो एक तो म्यूकस ग्रंथियां और दूसरे क्या उपस्थित होंगे? सीलिया उपस्थित होते हैं। जैसे कि हम जो है श्वसन तंत्र में नासा जो गुहा होती है उसके अंदर देखते हैं तो सीलिया भी उपस्थित है और साथ में क्या उपस्थित है? म्यूकस ग्रंथियां उपस्थित होती हैं जिनके द्वारा श्लेष्मिक पदार्थ का स्त्रवण होता रहता है। इसी प्रकार से मुख गुहा के अंदर आप देखेंगे तो मुख गुहा में भी क्या उपस्थित होती है? म्यूकस ग्रंथियां उपस्थित होती है, ये हमें ध्यान रखना है। इसी प्रकार से आप देखेंगे कि मूत्र जनन मार्ग होता है उनके अंदर भी क्या उपस्थित होते हैं? तो म्यूकस ग्रंथियां उपस्थित होती हैं। म्यूकस ग्रंथियां होगी उनके द्वारा किसका स्रावण किया जाएगा? म्यूकस का या श्लेष्मा का स्रावण किया जाएगा, जो कि इसकी झिल्ली को चिपचिपा बना देती है। और झिल्ली चिपचिपी होने के कारण से जो रोगाणु होंगे वे शरीर में प्रवेश करने से क्या होते हैं? रुक जाते हैं, चिपक जाते हैं इस म्यूकस झिल्ली से। यानी म्यूकस से क्या हो जाएंगे? चिपक जाएंगे। और सीलिया होते हैं ये गति करके इनको बाहर निकाल देते हैं। सीलिया होते हैं वे भी अंदर प्रवेश करने से रोकते हैं और इनको बाहर निकाल देते हैं। इस प्रकार से ये प्रतिरक्षा प्रदान करने में सहायक होती है। तो ये म्यूकस झिल्ली के बारे में हमें ध्यान रखना है कि म्यूकस झिल्ली उसे आश्रित रहती है और म्यूकस झिल्ली होती है उसमें म्यूकस ग्रंथियां सीलिया उपस्थित होती हैं। म्यूकस ग्रंथियां उनके द्वारा म्यूकस या श्लेष्मा का स्राव किया जाता है जिससे रोगजनक जीवाणु होंगे वो चिपक जाते हैं एवं सीलिया होते हैं वे इनको बाहर की ओर धकेल देते हैं, जिसके कारण से हमें प्रतिरक्षा प्रदान करती हैं। फिर उसके बाद में थर्ड ध्यान दीजिए, थर्ड हमें ध्यान रखना है, वो ध्यान रखना है शारीरिक स्राव। मैं यहाँ लिख देता हूँ थर्ड कौन सा है? शारीरिक स्राव।
शारीरिक स्राव। तो थर्ड हमें ध्यान रखना है, वो कौन सा ध्यान रखना है? शारीरिक स्राव। और शारीरिक स्राव में हमें क्या ध्यान रखना है कि शरीर में विभिन्न प्रकार के पदार्थों का स्त्रावण होता है और ये शारीरिक स्राव होता है, उस बारे में ध्यान दीजिए। तो कौन कौन से, जैसे कि हमारे अंदर पसीना स्रावित होता है पसीना ग्रंथियों से। इसी प्रकार से आप ध्यान दीजिए तो आपको ध्यान रखना है आंखों से हमारे अश्रु स्रावित होते हैं, आंखों के अश्रु होते हैं, इनमें आप ध्यान दीजिए। या आपको ध्यान रखना है जो हमारे अंदर लार होती है, इनके अंदर आप इन सभी में देखेंगे तो इन सभी स्राव में लाइसोजाइम एंजाइम उपस्थित होता है। कौन सा एंजाइम उपस्थित होता है? लाइसोजाइम एवं कुछ अन्य लाइसोजाइम जैसे एंजाइम उपस्थित होते हैं। और ये लाइसोजाइम एंजाइम होते हैं ये सूक्ष्म जीवों की कोशिका झिल्ली को नष्ट कर देते हैं और कोशिका झिल्ली को नष्ट करके और उन्हें विघटित कर देते हैं। तो ये हमें ध्यान रखना है। इसके अतिरिक्त शारीरिक स्राव में आप ध्यान दीजिए, अमाशय के अंदर एक अम्ल का स्राव होता है। मैंने आपको जब अमाशय पढ़ाया था उसमें बताया था अमाशय के अंदर एक अम्ल स्रावित होता है जिसे हम क्या कहते हैं, एच सी एल कहेंगे। और मैंने वहां भी आपको लिखा था एच सी एल होता है वह रोगजनक जीवों को नष्ट करने में सहायक होता है। तो ये हमें ध्यान रखना है, एच सी एल होगा जो कि अमाशय में स्रावित होता है। इसके अतिरिक्त आप ध्यान दीजिए ग्रहणी में जाते हैं तो ग्रहणी भाग में जो कि छोटी आंत का भाग है उस ग्रहणी में किसका स्रावण होता है? तो आप ध्यान दीजिए पित्त लवण का स्रावण होता है, पित्त का स्रावण होता है। पित्त होता है उसकी क्षारीय पीएच होती है और इनकी अम्लीय पीएच होती है। ये पीएच होगी वह जीवाणुओं को क्या कर देगी, नष्ट कर देती है। तो अमाशय में एच सी एल होता है, ग्रहणी में पित्त का स्रावण होता है। और आप ध्यान दीजिए तो आपको ध्यान रखना है कुछ अन्य भाग भी आप ध्यान रख सकते हैं, जैसे कि मूत्र जनन मार्ग होता है, उसमें आप देखिए मूत्र जनन मार्ग होता है उसके अंदर भी आप देखिए तो क्या उपस्थित होता है, तो आप ध्यान दीजिए उसमें एक तो जिंक उपस्थित होता है, साथ में आप ध्यान दीजिए जिंक के अतिरिक्त स्पर्माइन भी उपस्थित होता है। तो जिंक एवं स्पर्माइन होता है, ये भी क्या करता है, तो अब जीवाणुओं को नष्ट करने में सहायक होता है। तो जिंक होगा और क्या उपस्थित होता है, स्पर्माइन उपस्थित, इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना है। जिंक एवं स्पर्माइन होते हैं, ये भी सूक्ष्म जीवाणुओं को या रोगजनक जीवाणुओं को नष्ट करने में सहायक होते हैं। और आप ध्यान दीजिए तो दुग्ध होता है, उनके अंदर भी क्या उपस्थित होता है, आप दुग्ध होता है उस शारीरिक स्राव है, इस दुग्ध में भी आपको ध्यान रखना है पैरा लैक्टोज एंजाइम उपस्थित होता है। और इस प्रकार से जो लैक्टोज एंजाइम उपस्थित होता है वह हमें ध्यान रखना है जीवाणुओं को नष्ट करने में सहायक होता है। तो आप ध्यान दीजिए कि दुग्ध होता है, उस दुग्ध के अंदर लैक्टोपरऑक्सीडेज एंजाइम उपस्थित होता है। वहां पर कौन सा एंजाइम उपस्थित होगा, लैक्टोपरऑक्सीडेज, ध्यान रखना आपको लैक्टोपरऑक्सीडेज एंजाइम उपस्थित होता है। और लैक्टोपरऑक्सीडेज एंजाइम होगा वह आपको ध्यान रखना है जीवाणुओं को नष्ट करने में सहायक होता है। तो लैक्टोपरऑक्सीडेज एंजाइम उपस्थित होता है जो कि जीवाणुओं को नष्ट करने में सहायक होता है। तो ये सारे स्राव है जो कि शारीरिक स्राव होते हैं और ये स्राव होंगे वे आपको ध्यान रखना सूक्ष्म जीवों को नष्ट करने में सहायक होते हैं। इसके अतिरिक्त मैंने आपको पहले ही बता दिया था नाक का स्राव होता है, म्यूकस होता है नाक का स्राव, उसमें क्या उपस्थित होता है, लाइसोजाइम उपस्थित होता है, ये भी इसमें सहायक होता है। तो नाक का स्राव होगा, लाइसोजाइम इसमें उपस्थित होता है, ये भी सूक्ष्म जीवों को नष्ट करने में सहायक होता है। तो ये सारे हमें ध्यान रखना है जो कौन से हैं, शारीरिक अवरोध हैं। उसमें त्वचा ध्यान रखना है, म्यूकस झिल्ली ध्यान रखना है और तीसरा शारीरिक स्राव ध्यान रखना है, जो कि रोगजनक जीवों को शरीर में प्रवेश करने से रोकने से संबंधित तंत्र होते हैं। नेक्स्ट अगला ध्यान दीजिए, वो हमें सेकंड ध्यान रखना है और वह कौन सा ध्यान रखना है सेकंड, तो वो आपको ध्यान रखना है सेकंड पूरक तंत्र। सेकंड हमें कौन सा ध्यान रखना है, पूरक तंत्र। ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। पूरक तंत्र होता है क्या है, पूरक तंत्र का निर्माण होता है वह तीस से अधिक प्रोटीनों से होता है। हमारे शरीर में तीस से अधिक प्रोटीन ऐसे होते हैं जिन्हें सी प्रोटीन भी कहते हैं। तीस से अधिक प्रोटीन होते हैं और ये प्रोटीन तीस से अधिक प्रोटीनों का समूह है, प्रोटीनों का समूह है और ये प्रोटीनों का समूह होता है वो मिलकर के पूरक तंत्र का निर्माण करते हैं, जिसे हम सी प्रोटीन भी कहा जाता है। और सी प्रोटीन में से सी थ्री प्रोटीन होता है वो सबसे अधिक होता है, तो ये हमें ध्यान रखना है। और ये प्रोटीन होते हैं, ये क्या कार्य करते हैं, ध्यान दीजिए, ये प्रोटीन होंगे, ये प्रोटीन में से कोई एक प्रोटीन क्या होता है, यहाँ आपको एक से अधिक प्रोटीन होंगे, यहाँ वो तो क्या हो जाएंगे, सक्रिय हो जाएंगे, यहाँ कैसे हो जाएंगे, यहाँ तो सक्रिय हो जाते हैं, यहाँ आपको ध्यान रखना है खुद क्या हो जाएंगे, विघटित हो जाते हैं, सक्रिय होते हैं या विघटित होते हैं। और कुछ ऐसे उत्पाद बनाते हैं, कुछ ऐसे उत्पाद बनाएंगे जो अन्य प्रोटीनों को क्या करेंगे, सक्रिय करेंगे। कुछ ऐसे उत्पाद बनाते हैं जो अन्य प्रोटीनों को क्या करते हैं, सक्रिय करते हैं। ये अन्य प्रोटीन होंगे, ये सक्रिय होकर के और इस प्रकार के उत्पाद बनाएंगे जो या तो जीवाणुओं की झिल्ली को क्या कर देते हैं, छिद्रित कर देते हैं, जीवाणुओं की झिल्ली को क्या कर देंगे, नष्ट कर देंगे, या तो जीवाणुओं की झिल्ली को क्या कर देंगे, छिद्रित कर देंगे, उसमें छेद बना देंगे, ये प्रक्रिया अपना देंगे। या फिर क्या करेंगे, तो आपको ध्यान रखना है, या तो ये जीवाणु की झिल्ली को छिद्रित कर देंगे, या दूसरी प्रोसेस ये, ये भी अपना सकते हैं कि ये क्या करेंगे कि उस जीवाणु है या रोग कारक के चारों ओर क्या बना लेते हैं, आवरण बना लेते हैं। रोग कारक के चारों ओर क्या बना लेंगे, आवरण बना लेते हैं। रोग कारक के चारों ओर क्या बना लेंगे, आवरण का निर्माण कर लेंगे। और आवरण निर्माण होने के बाद में यह आवरण होगा वह फेगोसाइट कोशिकाओं को क्या करेगा, फेगोसाइट या भक्षकाणविक कोशिकाओं को क्या करेगा, आमंत्रित करेगा, और ये भक्षकाणविक कोशिकाएं होगी वह इनकी फेगोसाइटोसिस क्रिया के माध्यम से नष्ट कर देती है। तो ये इस प्रकार से हमें ध्यान रखना है किसके बारे में, पूरक तंत्र के बारे में। यानी मनुष्य के अंदर पूरक तंत्र का निर्माण होता है वह तीस से अधिक प्रोटीनों के समूह से होता है, जिन्हें हम सी प्रोटीन भी कह सकते हैं। ये प्रोटीन होंगे, ये प्रोटीन सक्रिय होकर या विघटित होकर के कुछ उत्पादों का निर्माण करती हैं। ये उत्पाद अन्य प्रोटीनों को सक्रिय करने में उनके लिए उत्प्रेरक के रूप में कार्य करते हैं। अब उनके बाद में ये प्रोटीन होंगे, ये प्रोटीन क्या करेंगे, जीवाणु की झिल्ली को या तो छिद्रित कर देंगे जिसके कारण से जीवाणु की मृत्यु हो जाएगी, या फिर आपको ध्यान रखना उनके चारों कोटिंग बना लेते हैं, आवरण बना लेते हैं, और उस कोटिंग होगी, वह कोटिंग अन्य जो फेगोसाइट्स कोशिकाएं होती हैं हमारे शरीर के अंदर, अभी हम देखेंगे आगे फेगोसाइट भक्षकाणविक अवरोध में, तो वो फेगोसाइट कोशिकाएं उनको आमंत्रित करेगी और जिसके कारण से वे उनको नष्ट कर देती है। तो ये हमें पूरक तंत्र के बारे में ध्यान रखना है। पूरक तंत्र के बाद में नेक्स्ट अगला हमें थर्ड ध्यान रखना है भक्षकाणविक अवरोध। कौन सा ध्यान रखना है आपको? भक्षकाणविक अवरोध। भक्षकाणविक अवरोध किसे कहते हैं? भक्षकाणविक अवरोध कैसा होता है? भक्षकाणविक अवरोध तो हमारे शरीर के अंदर कुछ भक्षक सेल्स उपस्थित होती हैं, सीधे भक्षण करती हैं, आक्रमण करती हैं, उनको नष्ट करती हैं। उसमें आप ध्यान दीजिए तो हमारे अंदर जो संयोजी ऊतक होते हैं, उन संयोजी ऊतकों में एक कोशिकाएं उपस्थित होती हैं जिन्हें हम मास्ट कोश संयोजी ऊतक होंगे उनके अंदर। और आपको ध्यान रखना हमारे रुधिर के अंदर डब्ल्यूबीसी होती है, वे इस प्रकार की होती है। डब्ल्यूबीसी में आप देखेंगे तो एक तो होती है न्यूट्रोफिल्स, कौन सी उपस्थित होती है? न्यूट्रोफिल्स उपस्थित होती है। डब्ल्यूबीसी के अंदर एक न्यूट्रोफिल्स उपस्थित होती है और क्या उपस्थित होती है तो आपको ध्यान रखना मोनोसाइट्स उपस्थित होती है। ये दो मुख्य भक्षक कोशिकाएं हैं। जब मैंने पढ़ाया था आपको ब्लड की संरचना और ब्लड का संगठन पढ़ाया था, उस समय आपको बताया था कि ब्लड होता है उसके अंदर डब्ल्यूबीसी होती है, उसमें न्यूट्रोफिल्स होती है, वह साठ से बासठ प्रतिशत तक होती है, सबसे अधिक पाई जाने वाली डब्ल्यूबीसी है न्यूट्रोफिल्स। और उसके बाद में हमने पढ़ा था मोनोसाइट्स, और ये न्यूट्रोफिल्स और मोनोसाइट्स होती हैं, ये भक्षण करने का कार्य करती हैं। इसके अतिरिक्त आपको ध्यान रखना है जो संयोजी ऊतक है उनके अंदर मैक्रोफेजेज उपस्थित होती हैं, महाभक्षकाणु, यानी जो मोनोसाइट्स या ये न्यूट्रोफिल्स है, इनमें से आप ध्यान दीजिए मोनोसाइट्स कोशिकाएं बाहर आकर के और बड़े आकार की हो जाती हैं और भक्षण करने का कार्य करती हैं, तो उसे हम मैक्रोफेजेज कहते हैं। तो ये हमें ध्यान रखना है। इसके अतिरिक्त आप ध्यान दीजिए टी मारक लसीकाणु होते हैं, ये भी इसी प्रकार के होंगे, टी मारक लसीकाणु होंगे या लिम्फोसाइट्स होते हैं जो कि भक्षण करने से संबंधित होते हैं। तो ये सारी कोशिकाएं वह जीवाणुओं का क्या करेगी? भक्षण कर लेती है। तो जीवाणुओं का क्या कर लेगी? भक्षण कर देती है, उनको सीधा क्या कर देती है? नष्ट कर देती है। कौन सी क्रिया के माध्यम से? फेगोसाइटोसिस क्रिया के माध्यम से नष्ट कर देती है। तो ये हमें ध्यान रखना है भक्षकाणविक अवरोध। चौथा अवरोध हमें ध्यान रखना है और लास्ट अवरोध हमें ध्यान रखना है प्रदाह अवरोध। प्रदाह अवरोध, प्रदाह अवरोध होता है क्या है पहले तो ये समझ लीजिए कि प्रदाह अवरोध होता है वह क्या होता है। तो आपको ध्यान रखना है जब भी कोई चोट लगती है, घाव लगता है या जीवाणु का संक्रमण होता है, यानी शरीर में क्या होगा, जब भी क्या लगेगी, शरीर में कोई भी घाव लगता है, चोट लगती है, या आपको ध्यान रखना है जीवाणुओं का क्या होता है, संक्रमण होता है। जीवाणुओं का क्या होगा, संक्रमण। तो उस प्रकार की परिस्थिति में क्या होगा, जीवाणुओं का संक्रमण होता है या घाव लगता है, चोट लगती है, उस स्थान पर क्या होता है, आप देखते हैं कि वहां पर सूजन आ जाती है। देखते हैं ना, सूजन आ जाती है। और क्या होता है वहाँ पर, तो आप ध्यान दीजिए वहाँ पर सूजन आने के अतिरिक्त आपको ध्यान रखना है लाल हो जाता है वह क्षेत्र। कैसा हो जाएगा? लाल हो जाता है। वहाँ पर दर्द महसूस होता है, सुभन महसूस होती है। तो सूजन आ जाती है, लाल हो जाता है, दर्द होता है और तापमान उस भाग का क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। कभी लगी हो तो महसूस करना वहाँ पर तापमान क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो इन क्रियाओं को सामूहिक रूप से हम प्रदाह अवरोध या प्रदाह प्रतिक्रियाएं कहा जाता है। यानी आप ध्यान दीजिए, जब भी शरीर में कोई घाव लगता है, चोट लगती है, जीवाणुओं का संक्रमण होता है, तो उस स्थान पर सूजन आ जाती है, लालपन दिखाई देता है, दर्द होता है और तापमान उस भाग का बढ़ जाता है। इन क्रियाओं को सामूहिक रूप से हम क्या कहते हैं, प्रदाह अवरोध कहा जाता है। तो प्रदाह अवरोध किसे कहेंगे, तो ये हमें ध्यान रखना है। होता किसके कारण से है, तो आप ध्यान दीजिए ये किस प्रकार से होता है। जब भी घाव लगता है तो हमारे शरीर के अंदर जो संयोजी ऊतक होता है उनके अंदर एक कोशिका उपस्थित होती है। संयोजी ऊतक में एक कोशिकाएं उपस्थित होती है जिन्हें हम मास्ट कोशिकाएं कहेंगे। क्या कहेंगे? मास्ट कोशिकाएं कहेंगे। तो इनके अंदर एक कोशिकाएं उपस्थित होगी जिन्हें हम किस नाम से जानते हैं, मास्ट कोशिकाओं के नाम से जानते हैं। और आप ध्यान दीजिए हमारी डब्ल्यूबीसी होती है उनके अंदर एक और कोशिकाएं उपस्थित होती हैं जिन्हें हम बेसोफिल कोशिकाएं कहते हैं। क्या कहेंगे? बेसोफिल कोशिकाएं। डब्ल्यूबीसी की बेसोफिल्स एवं संयोजी ऊतकों की मास्ट कोशिकाएं होती है। इनके द्वारा कुछ रासायनिक पदार्थों का स्रावण किया जाता है, कुछ रासायनिक पदार्थों का स्रावण किया जाता है जो कि प्रेरक के रूप में कार्य करते हैं। कौन से रासायनिक पदार्थ होते हैं? ध्यान दीजिए, हिस्टामिन होता है एवं आपको ध्यान रखना है कुछ जगह पर प्रोस्टाग्लैंडिन्स भी होता है। तो इस प्रकार से प्रोस्टाग्लैंडिन्स भी होता है और क्या होता है, तो आप ध्यान दीजिए प्रोस्टाग्लैंडिन्स एवं आपको ध्यान रखना है वे हिस्टामिन्स होते हैं एवं प्रोस्टाग्लैंडिन्स होते हैं। ये हिस्टामिन एवं प्रोस्टाग्लैंडिन्स होते हैं, ये रासायनिक उत्प्रेरक के रूप में कार्य करते हैं। ये रासायनिक उत्प्रेरक के रूप में कार्य करेंगे। किस रूप में काम करेंगे? केमिकल उत्प्रेरक के रूप में कार्य करेंगे, रासायनिक उत्प्रेरक के रूप में कार्य करेंगे। और ये उत्प्रेरक के रूप में कार्य करके और उस स्थान पर स्वेलिंग उत्पन्न कर देते हैं, शोथ उत्पन्न कर देते हैं, सूजन उत्पन्न कर देते हैं। हिस्टामिन या प्रोस्टाग्लैंडिन्स होंगे, ये उस स्थान पर सूजन उत्पन्न कर देते हैं, शोथ उत्पन्न कर देते हैं। और सूजन या शोथ होने के कारण से जो रक्त वाहिनियां हैं उनकी पारगम्यता बढ़ जाएगी और रक्त वाहिनियों की पारगम्यता बढ़ने के कारण से जो भक्षक कोशिकाएं हैं वे ऊतक द्रव में या रक्त वाहिनियों से बाहर आकर के ऊतक द्रव में उन जीवाणुओं को या उन रोग कारक जीवाणुओं को नष्ट कर देती है। तो इस प्रकार की क्रियाविधि को हम क्या कहेंगे, प्रदाह अवरोध कहा जाता है। तो ये चार प्रकार के अवरोध हैं जो कि किससे संबंधित है, हमारी सहज प्रतिरक्षा से संबंधित होते हैं। तो एक बार क्विक रिवीजन कर लीजिए। सबसे पहले हमें ध्यान रखना है प्रतिरक्षा परपोषी या मनुष्य की रोगजनक जीवों से लड़ने की क्षमता जो प्रतिरक्षा तंत्र से प्राप्त होती है उसे हम क्या कहेंगे? प्रतिरक्षा कहा जाता है। प्रतिरक्षा इम्यूनिस शब्द से बनी है लैटिन भाषा के, और इम्यूनिस शब्द का अर्थ होता है, तो हमने देखा था इम्यूनिस शब्द विभिन्न रोगजनक जीवों से लड़ने की क्षमता, उसे हम कहेंगे इम्यूनिस। फिर उसके बाद में प्रतिरक्षा का अध्ययन करना क्या कहलाता है? प्रतिरक्षा विज्ञान, जिसमें प्रतिरक्षा तंत्र, उसके घटक एवं कार्य प्रणाली का अध्ययन किया जाता है। प्रतिरक्षा दो प्रकार की होती है, सहज प्रतिरक्षा, उपार्जित प्रतिरक्षा। जीवन काल में विभिन्न क्रियाओं के माध्यम से प्रतिरक्षा प्राप्त की जाती है, उपार्जित प्रतिरक्षा कहेंगे, जिनकी चर्चा हम अगली क्लास में करेंगे। इस क्लास में हम देखते हैं सहज प्रतिरक्षा के बारे में। तो ये जन्म से जन्मजात होती है और रोगाणुओं को प्रवेश करने से रोकने से संबंधित होती है और आनुवंशिक पीढ़ी दर पीढ़ी चलती है, तो ये प्रथम पंक्ति की प्रतिरक्षा होती है। चार प्रकार की: शारीरिक अवरोध, पूर्व तंत्र, भक्षकाणविक अवरोध एवं पर्दा अवरोध। सबसे पहले हमें ध्यान रखना है शारीरिक अवरोध में त्वचा होती है, त्वचा के बाद म्यूकस झिल्ली, और उसके बाद में हमें कौन सा ध्यान रखना है, म्यूकस झिल्ली के बाद में शारीरिक स्राव। पूरक तंत्र में विभिन्न प्रकार के प्रोटीनों का समूह उपस्थित होता है। भक्षकाणविक अवरोध में विभिन्न प्रकार की भक्षक कोशिकाएं उपस्थित होती है जो जीवाणुओं का भक्षण करने का कार्य करती है। पर्दा अवरोध में आपको ध्यान रखना है सूजन, दर्द, लालपन एवं तापमान बढ़ने की क्रियाएं होती है, उनको सामूहिक रूप से हम पर्दा अवरोध कहते हैं। तो इस प्रकार से यह प्रतिरक्षा हमारी कंप्लीट होती है। नेक्स्ट अगली क्लास में हम चर्चा करेंगे उपार्जित प्रतिरक्षा के बारे में। तब तक के लिए धन्यवाद, thank you.